दोस्तों स्वागत है मेरे चैनल पे। और दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं सेंट्रल एसी की wiring, जिसके अंदर आप देख सकते हो एल पी एच पी लगा हुआ है और यहाँ पे LOCKOUT relay लगा हुआ है तो और दो दो कैपेसिटर लगे हुए हैं और पूरा फुल wiring है इंडोर टू आउटडोर। किस तरह से इसकी wiring हुई है और अगर अभी इन फ्यूचर में आप अगर कंप्लेन पे जाते हैं और एसी अगर नहीं चलता है तो किस तरह से फाइंड करें, क्या चेक करें कि जो आपका कंप्लेन है वो जल्दी से अटेंड हो जाए और आप प्रॉब्लम को सॉल्व कर लें। तो वीडियो बहुत बहुत ही ज़रूरी हो जाता है आपको देखना, क्योंकि ये हमारा जो वीडियो है वो सेंट्रल एसी से रिलेटिव है। तो आप अगर इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो मेरे पूरा वादा है कि आप जो कंप्लेन आते हैं सेंट्रल एसी के आप फाइंड कर सकते हैं और प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ wiring है, मैं आपको बता दूँ कि ये जो ड्राइंग बना हुआ है ये आउटडोर की wiring है प्लस इंडोर की भी wiring है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फेस न्यूट्रल और बॉडी अर्थ लगा हुआ है एक साइड में और दूसरे साइड में आप यहाँ पे आप देख सकते हो एक साइड में लिखा हुआ है पावर सप्लाई और दूसरे साइड में इंडोर यूनिट लिखा हुआ है। यानी हमारा जो मेन पावर सप्लाई है आउटडोर से इंडोर को जाएगा और इंडोर से फिर बाकी का जो हमारा सिस्टम है वो वर्क करेगा। तो एक एक चीज़ को मैं बहुत ही बारीकी से बताने वाला हूँ, तो आपको बहुत ही ध्यान से ये वीडियो देखना पड़ेगा, तभी आपको ये अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ पे हमारा जो आउटडोर में जो पावर सप्लाई है वहाँ से इंडोर को गया है, लेकिन आप देख सकते हो जो हमारा यल लिखा हुआ है वो हमारा रेड CONNECTION है और रेड CONNECTION में देख सकते हो एक छोटा सा फ्यूज लगा हुआ है जिसके ऊपर सेवन ए लिखा हुआ है, यानी सात एम्पियर का ये हमारा फ्यूज है जो कि सेफ्टी डिवाइस का काम करता है, जो कि इंडोर से जाने के पहले बीच में फ्यूज लगा हुआ है। फिर हमारा जो पावर सप्लाई है वो इंडोर में जाता है और जो न्यूट्रल है वो डायरेक्ट इंडोर में जाता है और वहीं पे बॉडी अर्थ भी डायरेक्ट हमारा इंडोर के CONNECTION में जाता है। और वहीं पे आप देख सकते हो जब हमारा इंडोर में पावर सप्लाई चली जाती है तो दो से तीन मिनट का जो टाइम डिले होता है, वहीं से कॉमन वायर हमारा देख सकते हो सी ओ एम लिखा हुआ है और पी लिखा हुआ है, जहां से हमारा ब्लैक वायर जो है हमारा एक LOCKOUT relay है वहां पे जा रहा है। LOCKOUT relay में हमारा दो नंबर में जा रहा है, लेकिन बीच में आपको देखना है, देख सकते हो जो हमारा ब्लैक वायर है वो लो प्रेशर स्विच में CONNECTION हुआ है, फिर वहीं पे जाके ब्लैक और ब्लू आपस में ज्वाइंट हुआ है, फिर जाके हमारा हाई प्रेशर जो स्विच होता है उसके अंदर CONNECTION हुआ है, फिर वहीं से हमारा जो ब्लू वायर है वो दो नंबर पॉइंट पे, यानी जो हमारा LOCKOUT relay है उसके दो नंबर पॉइंट पे जाके कनेक्ट हो गया है। और वहीं से आप इंडोर के साइड में देखेंगे जहाँ पे कंप्रेसर जो कि सी ओ एम पी लिखा हुआ है, वहीं से एक पर्पल वायर जो है वो हमारा सात नंबर के पॉइंट पे लगा हुआ है LOCKOUT relay में। तो ये क्या होता है, ये सेफ्टी डिवाइस होता है।
कि कभी-कभी जो आपका कंप्रेसर है एक मिनट चलने के बाद बंद होता है, फिर चालू हो जाता है, फिर बंद होता है, फिर चालू होता है। लो प्रेशर और हाई प्रेशर स्विच तो काम करता है कि अगर लो प्रेशर का स्विच का काम क्या है, अगर गैस कमती हो जाएगा तो हमारा कंप्रेसर को बंद कर देगा। और जब हमारा कंप्रेसर, जब हमारा जो सिस्टम है अगर हाई प्रेशर होता है यानी कंडेंसर चोकअप हो गया, जिस पोजीशन में हमारा जो कंप्रेसर है वो हाई एम्स हो रहा है और हमारा कंप्रेसर बंद हो रहा है और चालू होता है, जब ठंडा हो जाता है तो चालू होता है, तो उस पोजीशन में हमारा लो प्रेशर और हाई प्रेशर स्विच तो काम करता है। लेकिन एक और सेफ्टी डिवाइस लगा रहता है सेंट्रल एसी में, यहाँ पे जिसका नाम है Lockout relay, जिसकी wiring मैं इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो वीडियो पूरा ध्यान से देखिए, चैनल पर नए आए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइए। तो Lockout relay में देख सकते हो आप फ्रेंड, सी ओ एम पी जो हमारा इंडोर यूनिट से CONNECTION आया है, तो पर्पल कलर का जो वायर है वो सात नंबर पॉइंट पे लगा हुआ है, यानी जो Lockout relay है उसके न सात नंबर पे ये हमारा जो पॉइंट है वो लगा हुआ है। और वहीं आप दूसरी साइड में देखेंगे तो दूसरी साइड में आप देख सकते हो छः नंबर और आठ नंबर, यानी जो, जो रेड CONNECTION है हमारा, जो हमारा कॉन्टेक्टर के ए वन से पॉइंट गया हुआ है वो हमारा छः नंबर पे भी लगा हुआ है और आठ नंबर पे भी लगा हुआ है। तो ये आप ज़रूर सोचोगे कि इस तरह से ये क्यों लगा हुआ है। तो ये फ्रेंड आपको बहुत जा ही जानना ज़रूरी है। अगर मान लीजिए आपका जो सिस्टम बंद और चालू हो रहा है, किसी कारणवश से गैस कमती हो गया या प्रेशर हाई होने की वजह से कंडेंसर गंदा हो गया या और भी कोई सा रीज़न हो गया, तो आपका जब कंप्रेसर बंद होता है और चालू होता है तो उस पोजीशन में क्या होता है, ये Lockout relay जो होता है वो जो CONNECTION इंडोर से आ रहा है उस CONNECTION को बीच में रोक देता है। तो रोकता कैसे है, जब आपका जब सिस्टम पूरा प्रॉपर नॉर्मल रहता है तब हमारा जो CONNECTION है दो नंबर से सीधा छः नंबर में चला जाता है Lockout relay से। उस समय हमारा एसी पूरा अच्छे से वर्क करता है। अगर किसी कारणवश से हमारा जो सिस्टम है बंद होकर चालू हुआ, उस समय Lockout relay में क्या होएगा कि जो हमारा ए वन से जो आठ नंबर में पावर सप्लाई गया है वहाँ से हमारा ए टू का जो न्यूट्रल होता है वो अंदर के वाइंडिंग से मिक्स होके अपना आठ नंबर में चला जाएगा। और वो वाइंडिंग क्या करेगा, जब आठ नंबर में हमारी जो ए टू की जो पावर सप्लाई यानी न्यूट्रल वायर जब चला जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो जो नीचे से यानी इंडोर यूनिट से सी ओ एम पी जो हमारा कंप्रेसर का जो पावर सप्लाई आता है ए वन के लिए, वो हमारा एल पी एच पी से होके और Lockout relay से होके ए वन में चला जाता है। लेकिन वहीं पे आप जब पर्पल वायर देख रहे हो जो सात नंबर में लगा हुआ है Lockout relay में, और जब हमारा किसी कारणवश से एसी बंद और चालू होता है उसी समय हमारा Lockout relay क्या करता है, जो ए टू की जो पावर सप्लाई है वो न्यूट्रल वायर वो जाके आठ नंबर में चली गई है, देख सकते हो रेड नंबर में, रेड वाला वायर। तो वहाँ पे हमारा ये जो relay है वो एक्टिवेट हो जाता है और एक्टिवेट होने की वजह से क्या होता है, जो ऊपर वाली सप्लाई आती है दो नंबर पे, वो दो नंबर से हट के चार नंबर में चली जाती है और वहीं पे हमारा पावर जो है वो स्टॉप हो जाता है, यानी हमारा कॉन्टेक्टर को पावर सप्लाई नहीं जाती है, जिसकी वजह से हमारा जो कंप्रेसर और फैन मोटर है वहीं बंद हो जाता है और हमारा जो सिस्टम है पूरा सेव हो जाता है। तो ये बहुत ही सेफ्टी डिवाइस, बहुत ही बेहतरीन वर्क करता है, इसके लिए इन एसीयू में लगाया जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारे वायर हैं, इसके लिए मैंने इन वायरों पे वीडियो नहीं बनाया क्योंकि अगर आप इन वायरों को देखते थे तो परेशान हो जाते थे। इसके लिए मैंने ड्राइंग को लेके और ये वीडियो को छोटा सा बना के ये wiring को बताया है, ताकि जो आपकी wiring है वो अच्छे से समझ में आ जाए और जब आप कभी कंप्लेन में जाते हैं तो ईजिली आप समझ जाएं कि इन वायरों को कैसे सॉर्ट आउट किया जाता है। तो मेन चीज़ यही होता है कि अगर जो, अगर आपका जो पावर सप्लाई है, अगर इंडोर में पावर सप्लाई नहीं जा रही है तो आप देख सकते हो जो पावर सप्लाई के बीच में एक फ्यूज लगा हुआ है सात एम्पियर का, उसको आपको फाइंड करना है। अगर आपका जो ये फ्यूज बिल्कुल सही है तो फिर आपको क्या करना है, इंडोर में देखना है। अगर इंडोर में जो पावर सप्लाई यानी फेस न्यूट्रल अच्छे से जा रहा है, यानी 220 वोल्ट जा रहा है, ये सिंगल फेस की मशीन है, ये भी आपको ध्यान देना है। और उसके बाद आपको इंडोर की जो पावर सप्लाई है वो प्रॉपर चेक करना है, यानी 220 वोल्ट अच्छे से आ रहा है। फिर आपको जो relay होता है, यानी हमारा जो पीसीबी में relay होता है, जिससे हमारा जब दो मिनट या तीन मिनट का जो भी टाइम relay होता है, जो हमारा इंडोर से वापस आता है आउटडोर के लिए, तो वो आपको चेक करना है कि वो आ रहा है कि नहीं। अगर वो आ रहा है फिर आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो पावर सप्लाई आया है वो लो प्रेशर स्विच में आया है, तो वहाँ पे आपको चेक करना है लो प्रेशर को किस तरह से चेक करना है। अगर आपका जो गैस है वो बिल्कुल सही है तो आपका लो प्रेशर स्विच जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा। अगर वहीं पे आपका जो मशीन में गैस का कुछ प्रॉब्लम है, यानी हाई प्रेशर का ज़्यादा प्रॉब्लम है, तब आपका जो हाई प्रेशर है उसको चेक करना है। अगर वो भी सही है फिर आपको Lockout relay के पास में आना है, यानी दो नंबर में चेक करना है पावर सप्लाई। अगर दो में पावर सप्लाई आ रहा है तो बिल्कुल सही है। अगर वहीं से अगर आपका छः नंबर में पावर सप्लाई नहीं आ रहा है फिर वहीं पे आपको कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है, वो चेक करना है। अगर वो छः नंबर में आ रही है फिर आपका एसी बिल्कुल प्रॉपर सही है, यानी ए वन में चला जाएगा और आपका जो कॉन्टेक्टर है वो अच्छे से वर्क करेगा। लेकिन अगर आपने Lockout relay को चेक किया और फिर भी नहीं चालू हो रही है मशीन, तो आपको एक बार क्या करना है, Lockout relay क्या होता है, कभी-कभी स्टॉप हो जाता है, यानी वो जो लॉक हो जाता है। इसके लिए आपको पावर सप्लाई को बंद करना है दस सेकेंड के लिए, उसके बाद से ऑन करना है, फिर मशीन को चालू करना है, फिर चेक करना है। क्योंकि Lockout relay जो होता है बहुत ही पावरफुल सेफ्टी रहता है, इसके वजह से वो लॉक हो जाता है कभी-कभी और खुलता नहीं है। तो इसके लिए आपको मशीन को दस सेकेंड बंद करना है, फिर चालू करना है और चालू करने के बाद आपको देखना है, अगर चालू हो गया तो सही है, नहीं तो कुछ दूसरा प्रॉब्लम है।
तो दूसरा प्रॉब्लम कैसा हो सकता है, मैंने आपको Lockout relay तक तो बता दिया। तो Lockout relay के बाद आपको क्या करना है, कॉन्टेक्टर को चेक करना है कि कभी-कभी कॉन्टेक्टर जो हमारा है ख़राब होता है, फिर भी हमारा जो कॉन्टेक्टर ऑन नहीं होता है, इसकी वजह से हमारा कंप्रेसर और फैन मोटर चलता नहीं है। तो आपको कॉन्टेक्टर को चेक करना है। और अगर आपको कॉन्टेक्टर को चेक करने नहीं मालूम है तो मैंने नीचे वीडियो का लिंक दे रखा है और आई बटन पे भी दे रखा है, जाके आप देख सकते हो कि कॉन्टेक्टर को कैसे चेक कर सकते हैं। तो इस वीडियो में फ्रेंड यही था कि सेंट्रल एसी की जो wiring होती है बिल्कुल ईजी है, आप ड्राइंग में अच्छे से देख सकते हो। यहाँ पे कंप्रेसर है, कंप्रेसर में दो कैपेसिटर लगा हुआ है, मल्टी कैपेसिटर लगा हुआ है, जिसमें हमारा न्यूट्रल वायर डायरेक्ट रनिंग में चला गया है और जो हमारा फेस वायर है वो कॉन्टेक्टर से होके कॉन्टेक्टर से होके यहाँ पे अपना हमारा कंप्रेसर में गया है। और यहीं पे फ़ैन मोटर भी लगा हुआ है, उसकी भी देख सकते हो wiring यहाँ से कॉन्टेक्टर के दूसरे पॉइंट से हमारा फ़ैन मोटर में चला गया है और ब्राउन ब्राउन जो लिखा हुआ है उसमें हमारा कैपेसिटर लग जाएगा। और इसी तरह से इसकी wiring है। न्यूट्रल वायर हमारा जो कि इंडोर से आया हुआ है वाइट कलर का, वो हमारे फ़ैन मोटर में लगा हुआ है। यानी इसी तरह से इसकी wiring है, बिल्कुल सिंपल है, आप अच्छे से कर सकते हो। और मेरा यही कहने का मतलब था कि अगर आप कंप्लेन में कहीं जाते हो तो वही आपको बताना था कि इस वीडियो में कि जो कंप्लेन है कैसे अटेंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, चैनल पर नए आए हैं सब्सक्राइब करें और फेसबुक पर देख रहे हैं पेज को फॉलो और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करें। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए कंप्लेन और नए टेक्निक के साथ। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें ज़रूर। Thank you.